Album toolkit में हज़ारों ओवरले इफेक्ट दिए गए हैं जिनका इस्तेमाल आप एल्बम डिजाइनिंग के दौरान कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर ओवरले का एक सेक्शन दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको बुके नज़र आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पर bouquet, sun, light leak, light painting, glitters, smoke rain और ढेर सारे ओवरले इफेक्ट दिए गए हैं। आपको बस उन्हें सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ पर पीएनजी फ्लावर पे क्लिक किया तो यहाँ पर पीएनजी फ्लावर आ जाएंगे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर ढेर सारे पीएनजी फ्लावर दिए हुए हैं। यहाँ पर लाइट लीक पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर लाइट लीक के ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पर मैंने स्मोक बम पे क्लिक किया तो स्मोक बम के ऑप्शन दिए हुए हैं। मतलब यहाँ पर ढेर सारे ओवरले Effects दिए हुए हैं। आप अपने खुद के ओवरले Effects को भी यहाँ पर लोड कर सकते हैं। तो इनका इस्तेमाल कैसे करना है ये देखिए। फॉर एग्जांपल मुझे इस फोटो में ये बुके अप्लाई करना है तो मैंने बस यहाँ पर डबल क्लिक किया और वो बुके यहाँ पर जाके अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए अप्लाई हो गया है। उसे आप छोटा बड़ा जो भी करना चाहें कर सकते हैं। मैंने इसे डिलीट कर दिया। अगर आपको ये अप्लाई करना है आप इस पर डबल क्लिक कीजिए, वो अप्लाई हो जाएगा। कंट्रोल जेड, हम लोग वापस जाते हैं। ओके, अगर आप मल्टीपल फोटोग्राफ्स में अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। जैसे मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, तीनों में मुझे यही बुके अप्लाई करना है या ये, तो आपको बस उस पर डबल क्लिक करना है। जितना भी फ़ोटो आपने सेलेक्ट किया है उसमें वो बुके अप्लाई हो जाएगा। बुके या फिर कोई सा भी ओवरले इफेक्ट जो आप सेलेक्ट करेंगे वो अप्लाई हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तीनों में वो इफेक्ट अप्लाई हो चुका है। कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड। तो अभी हमने क्या किया कि तीनों फोटो में एक ही बुके अप्लाई किया। हम लोग अलग-अलग बुके भी अप्लाई कर सकते हैं एक साथ। जैसे ये देखिए, मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, मैंने शिफ्ट के साथ ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, मैंने ये तीसरी फ़ोटो सेलेक्ट की। अब मैं यहाँ पर से ये एक सेलेक्ट करूँगा, एक ये सेलेक्ट करूँगा और एक ये सेलेक्ट करूँगा। राइट क्लिक, अप्लाई these. तो जो तीन फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किया है उन तीनों फ़ोटो में ये तीन ओवरले Effects आ जाएंगे। ये देखिए, इसमें एक दूसरा ओवरले इफेक्ट आया है, इसमें एक दूसरा ओवरले इफेक्ट आया है, इसमें एक दूसरा ओवरले इफेक्ट आया है। कंट्रोल जेड, ओके। यहाँ पर देखिए मार्किंग हो रही है। आप यहाँ पर से यूज इमेज सेटिंग को मार्किंग हटा सकते हैं तो मार्किंग नहीं होगी। रीसेट करने के लिए यहाँ पर आप क्लिक कीजिए, रीसेट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आप देखिए ढेर सारे ओवरले Effects दिए हुए हैं, ढेर सारे overlay Effects. Just for example यहाँ पर से मैं जाता हूँ, यहाँ पर से लाइट लीक में जाता हूँ। मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, इस लाइट लीक के इफेक्ट पे क्लिक किया, वहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट लीक अप्लाई हो गया है। मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, मैंने इस पर क्लिक किया, वो लाइट लीक यहाँ पर जाके अप्लाई हो जाएगा। आप मल्टीपल फोटोग्राफ्स में भी अप्लाई कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, फॉर एग्जांपल ये फ़ोटो मैंने ये सेलेक्ट किया और मैंने ये सेलेक्ट किया, मैंने इन दोनों में एक ये और एक ये, राइट क्लिक अप्लाई this. तो उन दोनों फ़ोटो में ये दो जो लाइट लीक्स हैं वो अप्लाई हो जाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर ये ब्लू वाला अप्लाई हुआ है, यहाँ पर ये येलो वाला अप्लाई हुआ है। कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड। मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया। इस बार मुझे क्या करना है, मुझे पीएनजी फ्लावर डालना है। मैंने ये सेलेक्ट किया, कोई सा भी पीएनजी फ्लावर ले लूँगा। मैंने इस पर डबल क्लिक किया, वो पीएनजी फ्लावर वहाँ पर जाके अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए। तो इस तरीके से आप Album Toolkit में दिए गए ओवरले इफेक्ट की सहायता से अपने एल्बम डिजाइनिंग में ओवरले इफेक्ट डाल सकते हैं और उसे और भी सुंदर बना सकते हैं। Album Toolkit के साथ आपको हज़ारों ओवरले इफेक्ट्स मिलेंगे और आप अपने खुद के ओवरले इफेक्ट्स को भी लोड करके उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।